आप देख रहे हैं class eighth English New Gems Ratna Sagar lesson number thirteen lines written in early spring poem की क्वेश्चन आंसर एक्सरसाइज और साथ ही समरी की ये वीडियो। तो फर्स्ट हम यहाँ पे समरी से स्टार्ट करते हैं। समरी में इस पोएम की लिखा हुआ है पोएम के बारे में कि इस पोएम में पोइट जो हैं वो बड़े ही रिलैक्स एक छावदार पेड़ के नीचे बैठे हुए हैं, जहाँ पर वो बहने वाली उस हवा का आनंद ले रहे हैं और साथ ही आवाज़ सुन रहे हैं उन बर्ड्स की। यहाँ पे बर्ड्स हो गया, सी सॉरी बर्ड्स है, बी I R D S, कि बर्ड्स की आवाज़ें सुन रहे हैं और साथ ही इंसेक्ट्स की भी। और यहाँ पर इनका अच्छा मूड होने के बावजूद भी इनके मन में बुरे विचार आ जाते हैं, बुरे विचार इनके मन को घेर लेते हैं कि कैसे एक इंसान दूसरे अपने साथी इंसान को कैसे नुकसान पहुँचा रहा है और प्रकृति को भी नुकसान पहुँचा रहा है। और यहाँ पर वो फील करते हैं कि यहाँ के फ्लावर प्लांट जो भी बर्ड्स हैं, फ्लावर्स हैं, प्लांट हैं, ये यहाँ की प्रकृति के प्रकृति का आनंद ले रहे हैं। लेकिन इंसान ऐसा नहीं कर रहा है, वो इस प्रकृति से दूर होता जा रहा है और अपने आप को उसने इस प्रकृति से दूर कर दिया है, जितना भी प्रकृति का क्रिएशन है। अब यहाँ पे आते हैं हम सेकंड एक्सरसाइज के पोर्शन पर। कम इसमें दिया हुआ है match each phrases with its meaning. यहाँ पर मीनिंग से हमें मैच करना है। देखोगे आप आंसर मैंने लिखे हुए हैं। जैसे ब्लेंडेड नोट्स का मतलब हमने पोएम में जाना था कि चिर्पिंग ऑफ बर्ड्स, कि मिली जुली आवाज़ें होती हैं, तो उसमें हमने बर्ड्स के बारे में भी पढ़ा था। नेक्स्ट है फेयर वर्क, कि अच्छा काम किसका बताया गया था, नेचुरल इन्वायरमेंट का। नेक्स्ट है नेचर्स होली प्लान टुगेदर, कि क्या है उनका, पीपल शुड लिव, कि प्रकृति का प्लान ये है कि पीपल्स यानी लोग एक साथ मिलजुल कर रहे हैं। स्वीट मूड, यहाँ पे मतलब है इसका हैप्पी स्टेट ऑफ माइंड। इस तरीके से a thrill of pleasure happiness का मतलब है a moment made, sorry a thrill of pleasure का मतलब है a moment made in happiness. This belief का मतलब है एक मैसेज। नेक्स्ट है रीड द लाइन्स में, read this lines and answer this question. Line number one है their thought I can not measure. यहाँ पर आई किसको रिफर करता है, तो हमने पढ़ा था ये आई रिफर करता है पोइट को। ये पोइट ये सारी लाइन में बोल रहे थे। क्वेश्चन है B, whose thought are being spoken to, कि ये किसके विचार के बारे में यहाँ पे बात हो रही है। यहाँ पे बात हो रही है बर्ड्स के विचारों के बारे में। नेक्स्ट है even though he could not measure their thought what conclusion he reach on. उनके बारे में, उनके विचारों के बारे में जानने के जाने बिना ही जो पॉइंट है वो किस कंक्लूजन पर पहुँचती हैं, क्योंकि वो बर्ड की विचारों को नहीं समझ पा रहे थे, फिर भी वो ये अंदाज़ा लगा लेते हैं कि वो होपिंग और प्लेइंग कर रही है, यानी उछल रही हैं, खेल कर रही हैं। इससे ऐसा लगता है कि वो इस प्रकृति की सुंदरता का आनंद ले रहे हैं। क्वेश्चन सी में फर्स्ट क्वेश्चन है where was the poet, what did he hear while sitting there, कि यानी पोइट कहाँ पर हैं और वो वहाँ पर बैठे कर क्या रहे हैं। कि पोइट यहाँ पर एक ट्री के साथ लगकर बैठे हुए हैं, बड़ा आराम कर रहे हैं एक छावदार पेड़ के नीचे। यहाँ पर वो आवाज़ें सुन रहे हैं किसकी, हवाओं की, चिर्पिंग ऑफ बर्ड्स की और साथ ही क्रीकिंग ऑफ इंसेक्ट्स की।
Next question number second, why was the poet sad, कि पोइट दुखी क्यों है? The poet sad because, वो इसलिए दुखी हैं क्योंकि इंसान ने इस प्रकृति के साथ रहना बंद सही कर दिया है, वो इसका आनंद नहीं ले रहा है। और he was sad to think how man had inflicted pain on his own fellow by man by moving away from the nature holy plan peaceful coexistence, कि यानी प्रकृति का ये प्लान है कि वो इंसान सभी जो भी मानव जाति है वो सभी मिलजुल कर रहे हैं, पर यहाँ से हटकर इस योजना से, इस प्रकृति की इस प्लान से हटकर ये एक दूसरे से घृणा कर रहे हैं, एक दूसरे से दूर होते जा रहे हैं। Next question number three, which flower did the poet see in the bower, कि यहाँ पे झाड़ियों में कौन कौन से फ्लावर्स उन्होंने देखी हैं। तो यहाँ पे हमने पोएम में पढ़ा था कि दो फ्लावर्स के यहाँ पे नाम पढ़े थे। फर्स्ट है यहाँ पर पेरीविंकल और थर्ड है प्रिमरोज। ठीक है, इन दोनों के बारे में पढ़ा था। लिखा है next, what did the flowers have in common, कि दोनों में कॉमन क्या है कि ये उस बहने वाली हवा को जिस में ये सांस लेते हैं उसका ये इंजॉय कर रहे हैं। Question four, what sorry how does the poet describe the mood of the bird, कि पोइट बर्ड्स का मूड कैसे डिस्क्राइब कर रहे हैं। The birds were hopping and playing around the poet and seems to be thrill with pleasure in their activity, कि जो बर्ड्स हैं वो इस कवि के पास, इन, इन कवि के पास उछल रही हैं, खेल रही हैं और उनको देखकर ऐसा लगता है कि वो अपनी इन एक्टिविटीज़ से, उछलने और कूदने से यहाँ की जो भी खूबसूरती है उसका आनंद ले रहे हैं, उनका मन भर चुका है इस खुशी से, इस जगह से। What does the poet say about the budding twigs, budding twigs का मतलब हमने पढ़ा था कि वो वो ब्रांचेस पेड़ों की जिनमें से अभी अभी पत्तियां निकली हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ है आंसर इसमें। क्वेश्चन पूछा था कि पोइट इनके बारे में क्या बता रहे हैं, तो पोइट ने ये बताया था कि जो बडिंग ट्विग्स होती हैं वो अपनी ब्रांचेस को स्प्रेड कर रही हैं, जिससे उनकी जो पत्तियां हैं ब्रांचेस की वो उस बहनी वाली हवाओं को पकड़ सके, यानी उसका मज़ा ले सके। नेक्स्ट है इसमें थिंक एंड आंसर में, do you think the poet has reason to lament, क्या पोइट का निराश होना बिल्कुल सही है, क्या ऐसा आप सोचते हो, और अगर सोचते हो तो इसकी वजह क्या है। तो आंसर इसमें यस, ठीक है, फर्स्ट लाइन का हमने आंसर दिया है यस, कि हम यहाँ ये सोचते हैं कि जो पोइट है उनका निराश होना बिल्कुल सही है, क्योंकि वो ये सोचते हैं कि मैन इंसान, एक इंसान दूसरे इंसान को या फिर मैन को या वुमन को किस तरीके से नुकसान पहुंचा रहा है कि, और यहाँ पे जो प्रकृति है वो तो सभी का के लिए हेल्पफुल है, यानी सभी को फ़ायदा पहुंचा रही है, पर इंसान की तरफ जब वो सोचता है तो इंसान कितना लालची हो चुका है, कैसे वो दूसरे से नफरत करता है, एक दूसरे से जेलस होते हैं, इस तरीके की भावनाओं को सोच सोच कर वो डिप्रेस हो जाते हैं और बहुत ही दुखी महसूस करते हैं। क्वेश्चन सेकंड है, who is being equated with the nature in the poem, कि किसकी तुलना यहाँ पे नेचर से, प्राकृतिक से की गई है। तो यहाँ पे मैन की को नेचर्स के साथ यहाँ पे जोड़ा गया है कि कैसे पोइट बता रहे हैं नेचर और इंसान के बीच के क्या डिफरेंस है कि जो पोइट हैं वो क्या महसूस करते हैं। The poet feel everything is perfectly beautiful and good in nature, कि जो भी नेचर में है वो सब कुछ सुंदर है और सभी अच्छा है, लेकिन जो इंसान की जो दुनिया है वो कैसी है, बुराई से भरी हुई है। नेक्स्ट है वर्ड स्टडी में choose the choose and write two lines from the poem that are example of personification. First और सेकंड लाइन यहाँ पे लिखी हुई है, यहाँ पर टू लाइन्स हमने यहाँ पे चूज की है पोएम से। To her fair work did nature link. Second है 'tis my faith that every flowers enjoy the air it's breathe. Question F, quiet line from the poem that indicate the following, कि यहाँ पर हमें इन लाइनों को पोएम से चूज करना है, ऐसी लाइनों को जो इन्हें इंडिकेट करती हैं। The time where happiness and enjoyment make us think of that which is not pleasing. तो यहाँ पे अगर हम पोएम में चुने जिसका मीनिंग इससे निकल कर आता है तो ये है in that sweet mood when pleasant thought bring sad thought to the mind. No matter, question second, no matter how hard I try I can not help thinking and believing something. Answer इसमें and much it grieve my heart to think what man has made of man. Dictionary portion में आ जाता है, यहाँ पर कुछ लाइनें दी हुई है जिनको हमें फिल करना है और मीनिंग इनके सामने दिया हुआ है। इन मीनिंग को पढ़ते हुए हमें यहाँ पे आंसर फिल करना है कि आंसर क्या हो सकता है। जैसे यहाँ पे हमने सभी का आंसर लिखा हुआ है कि किसमें यहाँ पर एस सी भरना है, किसमें सी सी और किसमें एस एस। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पे पोज करता हूँ, फिर हम नेक्स्ट पोर्शन पे जाएंगे। ठीक है, तो आपने ये कर ही लिया होगा ना। अब आते हैं हम ग्रामर स्टडी में। ग्रामर स्टडी में लिखा हुआ है underline the adjective clause in the sentence, कि जो एडजेक्टिव क्लोजेस हैं उन पर हमें अंडरलाइन करना है। तो आप देख ही सकते हो कि मैंने यहाँ पे अंडरलाइन भी किया हुआ है और यहाँ पे साथ ही लिखा हुआ है उन वर्ड्स को जो नाउन्स हैं और प्रोनाउंस हैं उन्हें हमें इटैलिक वर्ड्स में यहाँ पे इटैलिक यानी इटैलिक आप जानते ही हो जो वर्ड्स थोड़े से झुके हुए हैं, ये यहाँ पर हमने इनके नाउन और प्रोनाउन को यहाँ पे इंडिकेट किया है इटैलिक वर्ड से, और थोड़ा सा डार्क कलर भी इनको कर दिया है। नेक्स्ट है इसमें complete the sentence by adding suitable nouns clauses. यहाँ पर हमें सेंटेंसेस को कंप्लीट करना है और सुटेबल नाउन्स को यहाँ पे यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए आंसर इनके।
ओके, जब भी आपका काम कंप्लीट हो जाता है तो हम राइटिंग पोर्शन पे आते हैं। राइटिंग पोर्शन में यहाँ पे आपको सिर्फ एक चार्ट बनाना है सेव द अर्थ का। तो यहाँ पे आप देखोगे एक चार्ट मैंने यहाँ पे, सॉरी नीचे, ओके ये नीचे पहुँच गया थोड़ा सा, ये एक चार्ट है, या फिर आप अपनी तरफ से कोई और चार्ट भी बना सकते हैं जैसा आपकी मर्जी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे मैंने एक छोटा सा चार्ट अपलोड किया है बस। और ये वीडियो का लास्ट पोर्शन था जो ख़त्म होता है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना है। Thank you, have a nice day, bye bye.